नेक्स्ट हम पढ़ेंगे पेयरिंग के बारे में। पेयरिंग बहुत ही इम्पोर्टेंट है एंड 60% बच्चे पेयरिंग करने में गलती करते हैं, ठीक है? तो ध्यान से समझना। पेयरिंग मतलब कुछ नहीं है कि जैसे कि मैं तीन वेरिएबल से बेसिक से समझा रही हूँ क्योंकि दो वेरिएबल का तुम्हारे पेपर में नहीं आएगा। तो तीन वेरिएबल से पहले हम समझेंगे, उसके बाद मैं चार वेरिएबल पे जाऊंगी। अब मान लो सपोज हमारे पास ये है थ्री वेरिएबल का के मैप, ये यहाँ पे क्या होता है ए बार ए, यहाँ पे क्या आता है B bar C bar, B bar C B और बी सी बार, ठीक है, ये है हमारे पास। अब मान लो दो वन है और बाकी सब जगह क्या है ज़ीरो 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 ज़ीरो। तो सबसे पहले सोप फॉर्म में जो हम पेयरिंग करेंगे वो किसकी पेयरिंग करते हैं, वन और वन की। अब मान लो ये तुम्हारी क्लास है और वन और वन ये तुम दोनों फ्रेंड्स हो, ठीक है, मतलब तुम दोनों नई नई क्लास में गए हो, नए नए कॉलेज में एंट्री करी है, तो तुम दोनों बच्चे हो, ठीक है, तो तुम दोनों आपस में क्या करोगे, दोस्ती करोगे, है ना, साथ साथ बैठे हुए हो तो आपस में दोस्ती कर लोगे, और अगर दूर दूर बैठे होते तो दोस्ती नहीं कर पाते। जैसे मान लो एक वन आ जाता है यहाँ पे zero zero one zero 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 zero, ये वाला केस होता। तो तुम देखो तुम यहाँ बैठे हुए हो, वो यहाँ बैठा हुआ है, तो तुम्हारी आपस में क्या बातचीत होती? नहीं होती ना। पास पास है तो चलो भाई कि चीटिंग कर लेंगे, पढ़ लेंगे, इन तुम दोनों की दोस्ती हो। तो ये दोस्ती क्या हो गई तुम्हारी पेयरिंग हो गई, सिंपल, ठीक है। तो इस तरह से मैं अब डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की पेयरिंग तुम्हें बताऊंगी कि कैसे कैसे कौन सी पेयरिंग होती है। पेयरिंग समझ गए? अब पेयरिंग की हमें क्या करनी होती है, नेमिंग भी करनी होती है। अब देखो इस वन को अगर मैं देखूंगी तो इस वन का क्या होगा, ऊपर से देखोगे तो ये किसके घर बैठा हुआ है, और सी के, राइट। और अगर लेफ्ट साइड से देखोगे तो ये किसके घर बैठा हुआ है, ए बार के, ऐसे ही होगा। अब इसी तरह इस वाले पर वन की पे नेमिंग तुम बताओ क्या होगी, दूसरे वाले वन की A bar B C bar. तो इसका जो फाइनल एक्सप्रेशन आएगा इन दोनों को ऐड होके आ जाएगा, क्योंकि ये दोनों क्या कर रहे हैं, पेयरिंग कर रहे हैं, दोस्ती कर रहे हैं, तो दोनों ऐड हो जाएंगे, ठीक है। तो फाइनल कंक्लूजन क्या आएगा, A bar B bar plus A bar B C, यही आएगा, दोनों को ऐड कर दें। अभी तुमने लास्ट लेक्चर में बुलियन लॉज के अकॉर्डिंग भी पढ़ा था, उससे हमें सॉल्व करना है। ए बार दोनों में क्या है, कॉमन है, कॉमन ले ले ए बार।
बी बी है तो बी बी ले लेते हैं। तो अंदर क्या बचा, सी बार प्लस सी, यही बचा। और तुमने पढ़ा था कि सी बार प्लस सी कितना होता है, हमेशा वन होता है। तो आंसर क्या आया फाइनली तुम्हारा, A bar B dot one कितना आया, that is A bar B, right. तो ये तुम्हारे पास क्या आ गया फाइनल इसका आंसर। अब इसमें तो देखो सिंपल था तो तुमने बुलियन लॉ से करके कर दिया, बट हम ये चीज़ डायरेक्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। डायरेक्ट की मैं तुम्हें ट्रिक बताती हूँ। इन दोनों की पेयरिंग हुई तो इन दोनों की हमें नेमिंग फाइनल इस कंक्लूजन तक कैसे पहुँचेंगे, इधर देखो ऊपर से देखो क्या कॉमन है दोनों के वन में, मतलब ये वन दोनों की दोस्ती हो गई और इन दोनों में क्या कॉमन आ रहा है, ऊपर से देखोगे तो बी कॉमन आ रहा है तो बी लिख दो, सी से सी बार कट गया ऐसे मान लेते हैं, जैसे ए से ए बार कट गया, बी से बी बार कट गया, सी से सी बार कट गया, क्योंकि एक जीरो एक वन है। और लेफ्ट साइड से देखोगे तो क्या कॉमन आ रहा है, ए बार इन दोनों के ही घर है, है ना, दोनों में इंक्लूडेड है, तो इसका आंसर फाइनली क्या आ गया, ए बार। तो तुम ऐसे डायरेक्ट नेमिंग भी कर सकते हो, यहाँ से भी यही आएगा सॉल्व करके और डायरेक्ट भी तुम्हारा यही आएगा। समझ में आया? कॉमन हमेशा आएगा, कॉमन हमेशा आएगा, ऐसा कभी नहीं होगा कि तुम्हारा कुछ भी कॉमन ना आए, चाहे एक ही टर्म कॉमन आए, हमेशा कॉमन आएगी, ठीक है। एक चीज़ और ध्यान रखना, अगर तुम्हारा दो की पेयरिंग हो रही है, क्योंकि तुम्हारी पेयरिंग हमेशा किसकी होती है मैं बता देती हूँ, या तो दो वन होंगे एक साथ, या फोर वन होंगे एक साथ, या एट वन होंगे एक साथ, या फिर सिक्सटीन वन होंगे एक साथ। ये कैसे चलती है, टू रेस्ट पर वन, टू रेस्ट पर टू, टू रेस्ट पर थ्री और टू रेस्ट पर फोर, ठीक है। अगर तीन दोस्त आपस में बैठे हुए हैं तो उनकी पेयरिंग ऐसे नहीं होगी, वो बताऊंगी आगे। वैसे दो की एक साथ हो जाएगी और दो की एक साथ, ठीक है।